अब अगर चेंजेस की बात करें, देखिए एक बहुत बड़ा सवाल है बार बार जिस पे मैंने आप लोगों को तब आने से रोका, अब वहां पे आइए और अपने अपने विचार रखिए। क्या अश्विन की इस टीम में अभी जगह बन रही है? क्योंकि देखिए इकाना का पिच है, स्पिनर्स को फेवर करेगा।
जी।
अगर जगह बन रही है तो उनके स्टैटिक स्टैट्स, और अगर मतलब किसकी जगह किसे निकालें, क्योंकि देखिए अश्विन ने लास्ट मैच में फाइफर लिया है। अंकुर भाई,
शमी ने। शमी ने लास्ट मैच में फाइफर लिया है और शमी का मैंने जितना इंतज़ार किया है इस टीम में आने के लिए, इस प्लेइंग इलेवन में आने के लिए, मैं उन्हें बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना चाहूँगा। और जो एक फैक्टर है कि एक स्पिनर थोड़ा हेल्प करेगा, उसमें अश्विन को आना चाहिए। और जब आप स्पिन फ्रेंडली के लिए जा रहे हैं तो आप एक पेसर ज़रूर कम खिलाएंगे, जिसमें जसप्रीत जसप्रीत
बट किसे?
किसे हटा?
बुमराह को नहीं हटा सकते हम, और मोहम्मद शमी ने परफॉर्म करके दिया है तो सिराज।
हटा तो सिराज को भी नहीं सकते अंकुर भाई, मेरे को नहीं लगता।
देखिए वही
आप बारह
सिराज को तो
सिराज का पूरा,
प्लेयर तो नहीं जा सकते ना।
आप नहीं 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 पर आप आ, बिल्कुल बाहर नहीं खिला सकते, पर आप सिराज को तो किसी भी हालत में नहीं हटा सकते।
जी।
जितना आपने बोला ना, मतलब मैं खुद से अगर आप मेरी राय मांगोगे तो मैं चाहूंगा कि सिराज को हटा दो, मोहम्मद शमी को खिलाओ।
जी।
पर आप इंडियन टीम के अगर नजरिए से देखो, आप क्या बोल के सिराज को हटाओगे?
जी।
आपके पास कोई रीजन ही नहीं है सिराज को हटाने
रीजन
सिराज का एक भी
का।
देना क्यों है?
मैच खराब नहीं गया
अगर हम मैच खेलेंगे और पिच के कंडीशंस के अकॉर्डिंग प्लेयर्स को खिलाएंगे तो उसमें हमें रीजन देने की क्या ज़रूरत है?
पर अंकुर भाई, ये जो प्लेयर्स हैं ना, ये ऐसे प्लेयर्स बन चुके हैं जो पिच की कंडीशन के हिसाब से नहीं खेलते। अब विराट कोहली पिच के कंडीशन के हिसाब से नहीं खेलेंगे, या रोहित शर्मा, या आप केएल राहुल ले लीजिए, सिराज
जी। जी बिल्कुल। और और इसी बात के लिए हम अग्री कर गए थे कि जो प्लेइंग इलेवन पिछले मैच में खेली थी वो इस मैच में खेलनी चाहिए।
खेलनी चाहिए।
बट अगर अगर ये हाइपोथेटिकल था हमारा कि अगर अश्विन के लिए हमें जगह बनानी है, या तो आप एक बैट्समैन को हटाओगे, कोई सेंस नहीं बनता, कोई सेंस नहीं बनता, क्योंकि ये वही पिच है जहां 209 भी रुकी है और 117 भी रुकी है, शायद ऑस्ट्रेलिया रुकी थी 177 अराउंड, और इसी मैच इसी पिच पे 311 भी
हाँ बिल्कुल, मैं तो मैं तो अभी भी यही कह रहा हूँ। आप सूर्य नहीं नहीं मैं तो
पर चेस करते हुए चेस
बने जी, और इसी पिच पे 311 भी बने।
तीन सौ पर इस
तो बल्लेबाजी क्रम में आप बल्लेबाजी ऑर्डर में कोई चेंज नहीं करेंगे और नंबर ऑफ बैट्समैन भी कम नहीं कर सकते आप।
देखिए, मेरे को ऐसा मानना है और मेरे को ऐसा लगता है कि मोहम्मद सिराज तो को तो टीम इंडिया नहीं हटा सकती। ये, ये आप लिख के ले लीजिए, ये हम मुझे मैं चाहता हूँ कि हटा दे, शमी को खिलाएं, पर टीम मैनेजमेंट का आपको भी पता है, टीम मैनेजमेंट का सबको पता है, मोहम्मद सिराज को तो नहीं हटाएंगे।
नहीं नहीं, यहाँ पे अभिषेक भाई, अभिषेक भाई आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताइए कि जी प्लेइंग जी
पर अगर आप ले मैं पॉइंट ऑफ व्यू बताऊं तो मैं तो अपना यही चाहूंगा कि वहां पे खेलने चाहिए, अश्विन जरूर खेलने चाहिए, खेल सूर्य कुमार यादव की जगह, सूर्य कुमार यादव की जगह अश्विन आकर खेलने चाहिए।
जी किसकी जगह?
तो वैसे तो मैं चाहता हूँ टीम सेम रहे, पर अगर अश्विन आएंगे तो सूर्य कुमार यादव की जगह ही आएंगे।
जी।
देखिए अगर अगर इसमें मेरा जो ये टेक है, क्योंकि
सिराज को तो हटते हुए यहाँ से नहीं दिख रहे।
जी।
एक बॉलर है जो मतलब बहुत बच बच के निकल जा रहा है, अब तक बहुत ठंडा गया है world cup, और उसके पहले भी एक दो मैच में परफॉर्मेंसेज है, लेकिन उसके बाद भी
हाँ।
जी।
बहुत आसानी से दबाव में आया है। उनका नाम है कुलदीप यादव।
मुझे लग रहा है अगर अश्विन की जगह इस टीम में बननी चाहिए वो इस स्टेज पे, क्योंकि अब पांच मैचेस हो चुके हैं तो आप आधा world cup खत्म कर चुके हैं, कुलदीप यादव की जगह जगह बनती है, क्योंकि देखिए एक तो पहली बात लेफ्ट आर्मर्स के लिए कुलदीप यादव का बॉल बाहर जाएगा, वो अश्विन का भी जाएगा।
पर ऐसा हो नहीं सकता शशांक भाई, फिर वही वाली बात है ना कि हमें तो पता है, हम तो चाहते हैं, पर टीम मैनेजमेंट ऐसा होने ही नहीं देगी।
हाँ, और अगर हम बस हाइपोथेटिकली वही, इसलिए मैंने देखिए जब प्लेइंग इलेवन की बात करी तो मेरी तरफ से सेम प्लेइंग इलेवन खेल रही है India की।
हाँ। आप मेरे को ये बताओ कि आपने बात बिल्कुल की, माफ कीजिएगा मैं आपको रोक रहा हूँ, पर अगर आपको रियलिस्टिक हम बात कर रही हैं तो हम सोच रहे हैं कि ऐसा होता है, आपको क्या लगता है कोई एक प्लेयर जो टीम मैनेजमेंट हटाएगी?
नहीं देखिए अगर आप
मेरे को नहीं लगता कुलदीप को हटा सकते हैं या सिराज को,
जब हम टीम
मैच
मेरे को
मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव
हारते
सूर्य कुमार को ही लगता है।
से, अब टीम मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव से सोचेंगे तो हमारा ओपिनियन मैटर नहीं करेगा।
बिल्कुल मैं टीम मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव से सोच रहा हूँ कि
अगर हम टीम मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव से सोचें तो हम अपना ओपिनियन दे ही नहीं सकते ना फिर।
ओपिनियन आप दीजिए ना, तभी तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आपको किसका, मेरे को मेरे हिसाब से टीम मैनेजमेंट जो है वो सूर्य कुमार यादव को ही हटाएगी अगर अश्विन को खिलाना है, या तो खिलाएगी नहीं, पर
जी, तो आप अ, जी
तो देखिए फिर
अगर खिलाएगी तो कोई और प्लेयर होता ही नहीं जो हट जाए।
बैटिंग बैटिंग में आप मेरे हिसाब से कोई भी अ, India का अभी इतना कॉन्फिडेंस है, पर अगर यहाँ से अगर बैट्समैन कम खिलाते हैं तो वो ओवर कॉन्फिडेंट लगेगा और यहाँ पे नहीं चाहेगा कोई भी इंडियन टीम मैनेजमेंट या कोई भी India का सपोर्ट स्टाफ कि यहाँ पे जी जी नहीं खेल रहे वो बेटर ऑप्शन है, पर आप एक बैट्समैन शॉट नहीं खिला सकते क्योंकि वही है ना, अर्ली विकेट्स में रोहित शर्मा का विकेट गया, विराट कोहली आके इनिंग संभाल रहे हैं और डाउन द ऑर्डर आपके पास कुछ नहीं है, विराट कोहली पे प्रेशर ज्यादा होगा।
बैट्समैन इज, हाँ बोलिए, फिर तो आप अश्विन नहीं खेल रहे, सीधी सीधी बात यही है, वो ही बात होती है बिल्कुल। और ये ना विराट कोहली पे तो हर मैच में ही प्रेशर हो रहा है, आप बेशक दस प्लेयर खिला लीजिए बैट्समैन, विराट कोहली पे तब भी प्रेशर है।
जी
विराट कोहली इकलौते ऐसे प्लेयर हैं जो पिछले पांच मुकाबलों में, आ, मैं थोड़ा इधर उधर जरूर निकल जाता हूं, पर पिछले पांच मुकाबले में टीम India के लिए एक दीवार जो बन के खड़े हैं वो विराट कोहली ही खड़े हैं, तो उनका तो प्रेशर कम हो ही नहीं सकता
नहीं नहीं वो तो फिर पांच मुकाबले दो सौ
वो तो कई सालों से,
है।
सतहत्तर अठहत्तर मुकाबले हो गए
वो तो कई साल, हाँ वो तो कई सालों से
बिल्कुल नहीं, मैं सिर्फ इस world cup की बात कर रहा हूँ।
जी,
World cup में आप देख लीजिए पहला मुकाबला ऑलमोस्ट हार गया था India, मैं दोबारा वही बात कहूंगा अगर विराट कोहली नहीं होते।
न्यूजीलैंड वाला मैच भी फंस गया था।
हाँ, न्यूजीलैंड वाला बहुत ज्यादा तरीके से, आप पिचानवे रन ले लीजिए सीधे सीधे, आप पिचानवे रन माइनस कर दो वहां से,
बहुत ज्यादा फंस गया था अगर वहां विराट कोहली का विकेट चला गया होता।
तो देखिए लेखा जोखा ये है कि England बनाम India का मुकाबला Sunday को होगा, उनतीसवां मैच है, उनतीसवीं तारीख है। देखिए आयरनी हो रही है जी बहुत भयंकर।
क्या बात है,
उनतीस उनतीसवां मुकाबला इस World Cup का India बनाम England का, दो बजे से वो मैच स्टार्ट हो जाएगा। हम आपके साथ जुड़ जाएंगे एक बजे से। और अब तक का लेखा जोखा ये है कि India वर्सेस England के आठ मुकाबले हुए हैं World Cup में, England चार जीता है, India तीन जीता है, एक मैच टाई रहा है, मेरे ख्याल से वो दो हज़ार ग्यारह वाला मुकाबला था जो टाई हुआ था। हमारा प्लेइंग इलेवन पर यह मानना है कि मोर और लेस सेम प्लेइंग इलेवन हो सकता है अगर अश्विन की जगह मिलती है, क्योंकि इकाना में मैच है, स्पिनर्स को मदद मिलेगी। अंकुर भाई का मानना है अगर अश्विन की जगह बनेगी तो वो हो सकते हैं मोहम्मद सिराज की जगह, अभिषेक भाई का मानना है सूर्य कुमार यादव की जगह, मेरा मानना है कुलदीप यादव की जगह। लेकिन मोर और लेस सेम खेलने वाला India का प्लेइंग इलेवन और England पे ऑप्शन नहीं है, तो England and India same playing eleven खेलेगा।
सेम सेम खेलना है बिल्कुल।